प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी टीचर आपको उर्दू पढ़ा रही हूँ। कल हमने जो सबक पढ़ा जिसका नाम है Sita G Ki Aahozari, उसको हम जारी रखते हुए आगे बढ़ेंगे। आप अपनी किताबें अपने सामने खोल कर रखें और नज़र रखें। यहाँ से हम शुरू करेंगे। सहरा मुझे चमन है रफ़ाकत में आपकी, दुनिया के सारे ऐश हैं खिदमत में आपकी। सरोज जहाँ आबादी की इस नज़्म Sita G Ki Aahozari में सीता अपने शौहर से मुखातिब होकर कहती हैं कि ए कि तुम्हारे साथ रहकर वीरान भी मेरे लिए गुलिस्तान है और आपकी फर्मा बरदारी में दुनिया की तमाम आसाइश मेरे लिए है। यूँ हर तुम्हारे साथ फिरूँगी मैं बन में खुश, भंवरा कली कली पे हो जैसे चमन में खुश। इस बन में सीता जी अपने शौहर से मुखातिब होकर कहती है कि मैं जंगल में आपके साथ खुश रहूँगी, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह भंवरा बाग में घूम घूम कर कलियों को देखकर खुश होता है। बीता पीतम्बर पीताम्बर समझ के दरख्तों की छाल को आरास्ता करूँगी कदे नौनिहाल को। इस बन में शायर ये सीता जी अपने शौहर से मुखातिब होकर कहती है कि अगर जंगल में दरख्त के छालों से अपने जिस्म को अपने जिस्म को ढांकना पड़ेगा तो मैं उसको रेशमी साड़ी समझ लूँगी और अपने मासूम वजूद को इससे सजा लूँगी। स्वामी जो तुम हो साथ तो कैसा अलम कदा, खसपोश झोंपड़ा मुझे होगा सनम कदा। इस बन में सीता जी अपने शौहर से कहती है कि तुम्हारे साथ रहने से जंगल में घास फूस घास फूस की झोंपड़ी भी मेरे लिए महल होगा और ये महल तुम्हारे बगैर गम का घर होगा। सब्ज़ा बना के लाएगा बिस्तर मेरे लिए, झूला झुलाने आएगी सरसर मेरे लिए।
इस बंद में सरोज जहाँ आबादी की इस नज़म Sita G Ki Aahozari में सीता राम से मुखातिब होकर कहती है कि आप बेफिक्र रहिए, जंगल का सब्ज़ा मेरे लिए रेशमी बिस्तर से ज़्यादा आरामदेह होगा और तेज़ हवा मेरे लिए झूले की मानंद होगी। सूरत तुम्हारी देख के गम भूल जाऊंगी, सहरा के सारे रंज व अलम भूल जाऊंगी। इस लास्ट बंद में सरोज जहाँ आबादी की इस नज़म Sita G Ki Aahozari में सीता राम से मुखातिब होकर कहती है कि जंगल में तुम्हारे साथ रहकर सहरा की तकलीफ़ें याद नहीं रहेगी, इन सारी सख्तियों और मुसीबतों को इस तरह बर्दाश्त करूँगी गोया मैं तकलीफ़ देखी नहीं, गोया मैंने तकलीफ़ देखी ही नहीं। बच्चों, आज के लिए इतना ही, कल हम इसके सवालात करेंगे। अल्लाह हाफिज़।